तो हम बात करने जा रहे हैं कि किसी भी numbers को अलग format कैसे दिया जाए जैसे कि for example हम यहां यही पर मांग लिजिए कि हम यही पर check number दे रहे हैं तो check number में अगर हम zero zero कर देते हैं तो zero accept नहीं करता है तो हमने बताया कि आपको कर यहां पर single code लगाते हैं और यहां पर लगाते हैं तो यह बार बार नुना देना आपको ने तो क्या किया जा या फिर मांग लिजिए हमें check number लिख दिया और हमें बात में zero लगाना है उस case में क्या करेंगे इसको हम select करते हैं right click करते हैं और हम format sale में जाते हैं यहां हम बात करते हैं नंबर में custom के तो उसे check zero maintain करने हैं यहां पर one two three four five six time zero डाल देते हैं तो जितना zero कम है उतना zero यह डाल देता है कि यहां देखेंगा जस्त वीज्वेल है और इजनल नहीं है जस्त वीज्वेल है कि आपने कहीं पर single code डाल दिया two three two three two देखने में दोनों यह हैं बट इस सिर्फ three two three two है बट यह है 003232 इन दोनों को अगर मैं equal करो तो यह दोनों आपस में ब्रावर नहीं होगा मतलब कि प्रिंट के हिजाब से प्रिंट आउट के हिजाब से हमने इस तरह के चीजे यूज किया है एक्ष्वल में नहीं है क्योंकि कोई भी फॉर्मुला या कोई भी फॉर्मेटिंग आपको चेंज नहीं करता है जोगि उसकी ओर्जिनल वैलू को चेंज नहीं करता है जिस वीज्वल को ही चेंज करता है कि चेंज करता है कि अब आगे बढ़ती इसमें मैं मुवाइल नंबर लिखता हूं तो इसमें प्लास नाइन वन लगाना चाहता हूं तो प्लास नाइन वन नहीं एसेप्ट करता है तो मैंने इस पूरे कॉल्म को स्लेक्ट किया राइट करें एक फॉर्माट सेल और कस्टम पे गया और यहां पर हमने दिया प्लास नाइन वन और फिर यहां पर 1,2,3,4,5,3,4,5,3,7,8,9,8,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10,9,10 तो प्लास आप कहने मत्तरे एक टाइट कुछ और करना चाहते है और शो कुछ और करना चाहते है उसके लिए कर्ष्टम प्रमेटिंग में हम यूज करते हैं जैसे कि मालने जिए मुझे यहां पर अमाउंट है तो मुझे यहां पर MRP 1500 लिखना है MRP 1500 तो कैसे होगा कुछिए अगर मैंने मेनुले लिख दिया MRP 1500 तो यह तो टाइप हो गया बट इसमें किसी भी तरह की mathematical calculation नहीं होगी मैं चाहता हूँ कि मैं टाइप तो करो 1500 बट सो हो MRP 1500 तो फॉर्मेट सेल में गया है कस्टम में गया है और यहां पर हमने कर दिया MRP MRP को inverted कॉमा के भी लिख दिया है ठीक है और यहां पर 123 यहां एक ही बाद 0 कोई फर्क नहीं पड़ता अब यहां पर कोड़ी नंबर हूँगा तो MRP उसमें आटमेटकली लग जाएगा समझ गया है हाँ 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 प्रिफिक्स सफिक्स दे सकते हुआ तो यहां पर कस्टम पर आते हैं और यहां हम एक हैस देते हैं और एक कॉमा देते हैं तो इमाउंट इन 1000 में चला जा जाता है लेकिन मुझे यहां पर बाद में के लगाना है 50K ऐसा दिखना चाहिए ताकि पता चले न तो लास्ट में हम क्या करेंगे इन वर्टिट कॉमामे के लिए तो कोई भी टेक्स को इन वर्टिट कॉमामे आप लिख सकते हैं तो इस देट अगमांग जी आपने कोई डेट डाला तो डेट यहां गिदिग गिया तो डेट में भी अलग फॉर्मेट हमारे पास है यहां यहां पर बहुत सहब फॉर्मेट सेलेक्ट हैो इसमें यूसी तो यहां पर आपको डेट के सिर्मेट में को आँगऑ और यहां पर हम कर देंगे डी मुंहीः पर दे ये लगाया है तो यहां पर ढ़ागा तो यहां पर लगा दो यहां पर दिखेगा सटार्टेंस ते संदे घेका सिफ फॉस्ट लेटर ठीक है कि लिए रहे हैं अगर चार बार कर दून तो कम्प्लीट से टड़े संड़े वंडे दिखेगा तो अपने हिसाब से जो चाहिए कर सकते हैं ऐसे मन्थ में हमने दो एक दाला तो सिर्फ वन दिखेगा दो डाला तो यहां पर आपको दिख रहा है जो चीक है और दो बार तीन बार आल देंगे तो जैन फैप सौट में आ जाएगा और चार बार डाल देंगे तो यह आपको जनवरी फरवरी पुड़ा जाएगा तो अपने हिसाब से इसका फॉर्मेट त्यार कर सकते है फिर ऐसी टाइम है तो यहां पर माने कि टाइम डाल दिया तो टाइम भी आपका अब एचेज एम एम एसे से हैं एज फूर आवर एस फूर मिनट एस फूर मिनट है एस पर सेकेंड और एम पी एम के लिए आप एम स्लाइस पी एम पहले या बात में अपनी इसाब से लगा सकते हैं ठीक है सर्थ अब इसमें मालों कि मुझे टाइम करना तो कि मैं नहीं चटीस घंटे और 30 मिनट का एक किसी का ओवर डाइम किया मुझे इसको मिनट में चाहिए तो बस कुछ्छी करना आपको क्रण्रिय वाकिट में यह मिनट में करोड जाएगा यह सब्सक्था करनागे अब यहां एक डाउट आता है कि मुझे एक्षोल में जो भी हमने अभी लगाया है वह सब्सक्राइब लगा सके जो हम क्या करेंगे जो हम कोड कस्टम पर्मेटिंग में जो यूज करते थे उसी को हम हम टेक्स्ट के अंदर में यूज करेंगे वह सलेक्ट करता हूं और यहीं पर हम कर्णी राइकेट में एम देदेगे जो आया तूवर्ण नाइन जो एक्चुल में इस पर हम मुझेप्लाई कर सकते हैं कि हां एक मिनट का दो रुप्या है तीन रुप्या है मुझे तो हमारा रिजल्ट आगे है तो इस तरह से भी हम कर सकते हैं और इसमें आगा बढ़ते हैं तो यह हमाने कस्टम फॉर्मेटिंग थी इसको इस्तमाल करके आप देखिएगा आप बात करते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग जैसे कि आपने एक बार कलर अप्लाइ कर दिया तो इसको डेंग मैं चाहता हूं तो आप बोलते हों कि भाई मेरी फिगर 50 से जैसे ही जाए वो हाइलाइट हो जाए तो हमने पूरे एडिया को सेलेक्ट कर लिया कंडिशनल पर गया और यहां greater than हमने 50 दिया तो जो जो नंबर 50 से उपर है वो हाइलाइट हो जो एक कलर जो हुआ है यह डिफॉल्ट हुआ है आप अपनी हिसाब से कलर चूज कर सकते हैं यहां पर बहुत सारे क्लर की ऑप्सिंस है यहां फिक कस्तम फॉर्मेट में जाके खुद की कलर अपलाई कर सकते हैं इसे मुझे ग्रीन चाहिए पर कि ऑंपयर आप अपने कंडीशन्स की अकान conditional format में दुवारा बताता हूँ पहले एरिया इरिया सेलेक्ट करेंगे जिस एरिया में आपको अपलाई करना है यह और यह conditional formatting दिख़रा है इस conditional formatting में क्लिक करेंगे तो कई सारे category है इसमें पहला category है हमारा highlight sales rules इस highlight sales rules में जाएंगे और greater than को सेलेक्ट करेंगे अब यहाँ पे by default एक number आजाएगा अब इधी आप 50 आजाएगा जोड़ी नहीं कि 50 आएगा और number के साब से आता है या अगर इसका 40 एगा 50 ले लिया आता है तो आप यहाँ पे अपने इसाब से number दे समय जाता हूँ और 70 से उपर highlight हुजा है और यहाँ default color होगा तो color को यहाँ से drop down करके आप change कर सकते हैं अगर जुरूरत है तो यह color रखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं तो जुरूरत के हिसाब से color को change कर सकते हैं तो यहाँ पर कुछ बने बड़ा है वह format है पहले से उसको ले दो यहाँ पिर custom format में जाके अपने खुद के format ले लिजीए ठीक है अगर कर लिजीए तो सबना आगया तो यह वन बाई वन समझते हैं क्या है इसमें तो यहाँ पर हमारे पास greater than है किसी particular number से बड़ा हो तो highlight हो जाए less than किसी number से छोटा हो तो highlight हो जाए between दो number की 20 की data हो तो highlight हो जाए apply करने का तरीका है click किजिए और apply किजिए ठीक है less than and that's between right sir बट इसमें जो है याद अखेगा greater than less than between में आप दो चीज़े कर सकते हो date, time and number इसमें कर सकते हैं greater than Nisha, Neha, greater than Pooja ऐसे number नहीं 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 डाल सकते हैं क्योंकि इसमें लॉजिकल अप्लाइब नहीं हो इसलिए ठीक है यहाँ पर equal to में आते हूँ यहाँ पर exact value इसमें मुझे exact 32 को highlight करना है यहाँ डेटी क्यों नहीं हो, डेटी पर रभी वेशे मालिजा मैं आप सिटी ले लेता हूँ इसमें डेली है और कहीं कहीं में न्यू डेली करते हूँ अब मैं डेली को highlight करना चाहता हूँ तो यहाँ पर equal to में आप यहाँ पर डेली टाइप करेंगे डेली हालाइट हुआ न्यू डेली हालाइट हुआ बट न्यू डेली हो डेली बहुता हुआँ तो सीम हाँ equal to में exact match होगा तभी हालाइट करेगा लगी कभी कभी आपको exact match नहीं मिलता लुक्ता match कर सकते हैं जिसे माल डेली हो चाहाँ न्यू डेली हो highlight हो जाना चाहिए दोनों एक ही उस case में यहाँ text that contain का use करेंगे text that contain पर जाएंगे और यहाँ पर आप जो है डाल सकते हैं यहाँ पर माल डेली तो डेली जिसे में है जो लेटर आप डालेंगे सामने कर दिया तो जिस जिस में M है और highlight हो जाएगा चाहे M single हो यह यह सांथ हो यागी हो और पीछी हो तो text that contain इससे पर जोता है अलसाथ जोड़ी कहीं भी हो contain है मैं सब control F करते हैं आप लोग बस उसमें M होना जाएगा ठीक है मुकेश हो रवी मिस्रा हो तो यह है मुकेश कुमार हो यह मिस्रा हो क्योंकि M तो दुनों में अब इसमें आगे बढ़ते है अगला उक्सन हमारे पास आता है है तो यहां पर मैं प्रक्राइट कुछ डेट डालता है तो आज का डेट हमने डाला और नीचे के तरह ड्राइट कर दिया अब यहां पर हमारे पास डेटा वार में प्रिश्में हाइलाइट में डेट अगरेंगा कि आप यहां ग्रेटर दिया में किसी पर्टिकुलर नुम्बर से बरा यहां पर एकाया तारिक आगके तरह मैं चाहते हो पास बराटेट हाइलाइट हो तो मैं यहां पर डाला पास से बराटेट हो गया इसमें डाले की जरूत में है अगर current year हो तो previous year हो तो डालने पड़ेगी ठीक है 2020 है current year है तो जुनरी नहीं यह डालना है अगर 2019 डालना होता तो आपको यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आते हैं तो यहां पर क्या exact date को हम हालाइट करते हैं लेकिन मैं चाहता हो system के देट से आज के देट हालाइट हो जाए या previous date या previous month या next week ऐसे हालाइट हो system date से तो देट इसमाल कर तो देट कर दोंगा तो आज के देट हालाइट हो जाएगी और दो अप्रेल हालाइट हो जाएगी tomorrow the last seven days this week last week ऐसे यहां पर गरो गया system date से connected होता है और अप्रेल हालाइट होता जाएगी और color अपने इजाप से चूज कर सकते हो ठीक है सर अब बात करते हैं duplicate value से selected cell में एक नंबर कई बार repeated है मुझे जो भी repeated नंबर उसको हाइलाइट हो तो यह duplicate value मतलब कि मान लिजिए कि मैं यहां पर mobile नंबर निख रहा हो और मैं चाहता हो कि mobile नंबर जैसे दो बार type हो अपने आप हाइलाइट हो जाएगी तो मैंने यहां पर duplicate value को set करिया और इसमें मैं अपना number डालता हूँ और जैसे मैं नीचे डालूँगा तो होगे दोनों हाइलाइट हो जाएगा और तीन बार डालूँगा तीन हो जाएगा अगर repeat बार तो अगर नहीं यूनीक हो तो हाइलाइट नहीं होगा तो हमने conditional formatting के highlights रूम ने सीखा greater than, less than, between, equal to, 10, 10, date of ring and duplicate value कोट आउटिसी ? विवड़त्स? वन माराँ अगर मियंसिए ? उन्हाग या? आगर नहीं हो! अब अगला आता है टॉप बॉटन जिसे मुझे इसमें से टॉप फाइब को हाइलाइट करने है झालाइब को हाइलाइब को हाइलाइब करने है तो इसमें हम सेलेक्ट करेंगे करनेशनल परवर्टिंग में टॉप टेन या टॉप फाइब या टॉप थ्री तो टॉप ती में जो हाइस थ्री नंबर होगे वह हाइलाइट हो जाएब अगर हाइस थ्री नंबर रिपिटेड है तो उसी रिपिटेड वेलू को हाइलाइट कर देगाएब झीके आपको बॉटम करना है अचाहिए कि जो सबसे लोएस्ट हो यहां पर हम टॉप बटन में बॉटम कर देंगे जिसी जिरे एवरेज पता क्या होता है इसका पूरे का आवरेज आपका 42 है तो एक क्या करेगा कि अबब आवरेज अकर मैंने कर दिया तो 42 से जो बड़ा होगा उसको हैलाइट कर देगा और जब भी कभी 42 चेंज हुआ जब भी कोई 42 चेंज हुआ तो यह अपने आपको चेंज कर लेगा ठीक है यह अपने आप निकाल देगा ठीक है एक जब देखिए यह स्लेक्टेट्टेड एक एवरेज 42 है है हज़ड तो जैसे मैंने इसमें अबब आवरेज कर दिया तो अट्टमाटिक 42 से जित्भी बड़े उसको हायलेट कर देगा और जब आपको चेंज कर लेगा संद्धे है ले रहे पापा अब ऐसे ही बिलो आवरेंग जो इससे छोटा होगा उसको हैलेट कर देगा अब डेटा बार क्या करता है जैसे मान लिजीए कि हमें पता करना है कि इस कॉलम में कौन सा हाइएस्ट है इसका क्या पोजीशन इससे मारे 17 में मिडल में में मिढल्स के इसकी रहेंक देगा अब ऐसके बार कि इसको आड़ा हाथ और यहां पे डेटा बार में लिख रहा है इसे से भी अपने आपको चेंज कर रहा है ठीक है ऐसी इसी इसे इसे से आपका रेड टू ग्रीन है और जैसे हाईयस इसमें ग्रीड इक लिए इसे इन एक फिर आईकन सिंपल सा हुआ सकते हैं कौन सा मिडल है कौन सा लूबर अपर है क्या पर माल नहीं कि आपके पास यहां पर क्वार्टर टू है सब्सक्राइब कौन सा चेंज हुआ है कि यहां पर निकालना पड़ता है कि इसमें आपको यहां पर निकालना पड़ता है जिसकी जरूद नहीं है आप यहीं भी जाईए और आइकन लगा देए जो बड़ा होगा जैसे बड़ा होगा इसमान इसमें 26 कर दिया यह बड़ा हो जाएगा यह दाउन हो जाएगा कि कर्दिशनल फार्मेंटिंग थी तो सर एक बार आप इसको प्रैक्टिस करेंज अच्छी तरह से स्ट्रीक है सर्